Hello students, welcome to my channel Edu Villa Point. आज हम Class 5 की Mathematics की वर्कशीट नंबर 159 को करेंगे और आज की वर्कशीट में हमारा लर्निंग आउटकम होगा to introduce the concept of fractions. तो इसको सीखने के लिए हमने एक माध्यम बनाया है चॉकलेट के हिस्से। चॉकलेट के हिस्से से हम लोग फ्रैक्शन सीखेंगे। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के बीच शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। और आज की वीडियो में कुछ इस प्रकार है, कमल और सुमन भाई बहन हैं। यहाँ दो भाई बहन की चर्चा हो रही है, कमल और सुमन की। उनके मामा जी उनके लिए कुछ चॉकलेट लाए हैं। हर चॉकलेट अलग अलग आकार की है। मामा जी ने कहा, दोनों बच्चे चॉकलेट को बराबर बराबर बांटकर खाना। कमल ने चॉकलेट को नीचे दिखाए गए तरीकों से बांटा है। सुमन को कमल का चॉकलेट बांटना सही नहीं लगा। आप भी देखकर पता लगाइए कि कमल ने कौन सी चॉकलेट दो बराबर हिस्सों में बांटा है और कौन सी नहीं। तो ऐसे बिना किसी सही तरीका के अगर हम कोई भी काम करते हैं तो वो गलत हो सकता है। ऐसा ही चॉकलेट का बांटना लगा, क्योंकि चॉकलेट को प्रॉपर वे में आधा आधा नहीं किया गया, बांटा नहीं गया। अब हमें यह देखना है कि कौन से हिस्से बराबर हैं और कौन से हिस्से बराबर नहीं हैं। तो आप यहाँ देखिए, यह जो गोल वाला चॉकलेट है ये बराबर हिस्सा में नहीं है, तो इसमें हम यहाँ चिन्ह लगाएंगे कि हिस्से बराबर नहीं हैं। और यहाँ ये जो है त्रिभुज वाला हिस्सा, ये बराबर हिस्से हैं और इसमें दोनों भाग जो हैं वो बराबर बराबर हैं, तो इसमें हम टिक लगाएंगे कि हिस्से बराबर हैं। और फिर इस चॉकलेट को जो तोड़ा गया है यह भी बराबर नहीं है, तो हम यहाँ लिखेंगे कि हिस्से बराबर नहीं हैं। और उसके बाद यह हिस्से भी बराबर नहीं है। तो इस तरह से हमने देखा कि चॉकलेट का प्रॉपर वे में बंटवारा नहीं हुआ है। अब क्या आप चॉकलेट को दो बराबर हिस्सों में बांटकर दिखा सकते हो?
तो यहाँ चार चॉकलेट दिया गया है और इसको दो बराबर हिस्सों में बांटना है। तो इसका एक तरीका हो सकता है कि आप एकदम बीच से लाइन खींच दो, ये बराबर हिस्से हो गए, या फिर ऐसे बीचों बीच खींच दो, ये भी बराबर हिस्से हो गए, और आप इसके दोनों कोनों को मिला दो, ये बराबर हिस्से हो गए, और फिर आप यहाँ से इनको ऐसे कर दो, ये भी बराबर हो गए। तो इस तरह से ये बराबर बराबर हिस्से हो गए। क्या आप बता सकते हैं कि एक बच्चे को चॉकलेट का कितना हिस्सा मिलेगा? जब चॉकलेट के दो हिस्से हैं और एक बच्चे को इसका एक हिस्सा मिलेगा, तो हम बता सकते हैं कि दो हिस्से में से एक हिस्सा एक बच्चे को मिलेगा। तो इसके लिखने का तरीका होता है, अगर हमको लिखना है दो हिस्से में से एक हिस्सा, तो दो नीचे लिखेंगे और मिलने वाला एक हिस्सा ऊपर लिखेंगे, मतलब वन बाई टू। इसको आधा कहते हैं। कितना मिलेगा? आधा मिलेगा। और आधा को गणितीय भाषा में हम एक बट्टा दो के रूप में लिखते हैं, मतलब दो हिस्सा में से एक हिस्सा, तो आधा हो गया। कमल और सुमन के दो मित्र भी उसी समय घर आ गए, इनके दोस्त भी आ गए। मामा जी ने कुछ और चॉकलेट निकालकर सुमन को दी और कहा कि इन्हें अब चार बराबर हिस्सों में बांटकर खाना। सुमन ने चॉकलेट के चार बराबर हिस्से कर दिए। सभी ने चॉकलेट का एक चौथाई भाग खा लिया। आप भी बाकी चॉकलेट को चार बराबर हिस्सों में बांटने में सुमन की मदद कीजिए। क्या आप बता सकते हैं कि अब एक बच्चे को चॉकलेट का कितना हिस्सा मिलेगा? तो यहाँ उसने चार बराबर हिस्से में एक चॉकलेट को बांटा है, आप देख सकते हैं। और अब इसको हमें बांटना है तो इसको हम ऐसे बांटेंगे। ये देखिए चार बराबर हिस्से में हो गए। उसी तरह ये हो गया चार बराबर हिस्सा और ये हो गया। अब एक बच्चे को चार हिस्से में एक हिस्सा मिलेगा, मतलब एक चौथाई हिस्सा मिलेगा, मिलेगा ना। तो एक चौथाई हिस्सा को हम लोग चार हिस्सा में एक हिस्सा जब लिखना होगा तो इसको हम ऐसे लिखेंगे, एक बट्टा एक बट्टे में चार, एक बट्टा चार ऐसे लिखेंगे, मतलब चार हिस्सा में से एक हिस्सा, इसको एक चौथाई हिस्सा बोलते हैं। तो समझ गए कि जब चार हिस्सा में एक हिस्सा लिखना होगा तो ऐसे एक बट्टा चार लिखेंगे। और उसके बाद एक चॉकलेट और बच गई थी। सुमन ने जब उसे चार बराबर हिस्सों में बांट रही थी, तभी कमल ने कहा कि उसे चॉकलेट और नहीं खानी है। अब सुमन को चॉकलेट के तीन बराबर हिस्से करने थे। सुमन ने चॉकलेट को इस प्रकार से तीन हिस्सों में बांट दिया। आप जो ये देख रहे हो, इस प्रकार से तीन हिस्सों में सुमन ने चॉकलेट को बांट दिया। तो इस तरह से हमने देखा कि चॉकलेट तीन बराबर हिस्सा में बट गया था। अब एक बच्चा को एक बटा तीन मतलब तीन हिस्सा में से एक हिस्सा, एक तिहाई हिस्सा खाने को मिलेगा। तो हमने अभी तक सीखा आधा हिस्सा, एक चौथाई हिस्सा और एक तिहाई हिस्सा। अब कह रहा है अपनी पसंद की एक चॉकलेट बनाएं और उसे तीन हिस्सों में बांटने की कोशिश कीजिए। तो अब हमें एक चॉकलेट बनाना है और उसे तीन हिस्सों में बांटने की कोशिश करनी है। तो मान लीजिए एक चॉकलेट है इस तरह का, ठीक। अब इसको तीन हिस्सों में बांटना है तो एक हिस्सा ऐसे बांट दीजिए, एक हिस्सा ऐसे बांट दीजिए। अब तीन हिस्से में ये चॉकलेट बट गया। तो इस तरह से ये बराबर हिस्से में बट गया। अब कह रहा है क्या आप जानते हैं जब हम किसी एक चीज़ या चीज़ों के एक समूह को दो बराबर हिस्सों में बांटते हैं तो एक हिस्सा पूरे हिस्से का आधा कहलाता है, जिसे गणितीय भाषा में एक बट्टा दो लिखते हैं। जब भी हम किसी चीज़ को बराबर दो बराबर भाग में बांटेंगे तो एक हिस्सा दूसरे हिस्से का आधा कहलाएगा, मतलब दो हिस्से में से एक हिस्सा, तो इसको हम लोग आधा कहेंगे और आधा को गणितीय भाषा में एक बट्टा दो के रूप में लिखते हैं। उसके बाद जब हम किसी एक चीज़ या चीज़ों के एक समूह को चार बराबर हिस्सों में बांटते हैं तो एक हिस्सा पूरे हिस्से का एक चौथाई कहलाता है, जिसे गणितीय भाषा में एक बट्टा चार लिखते हैं, मतलब चार भाग में एक भाग, तो इसको एक चौथाई कहते हैं। ठीक। अब जब हम किसी एक चीज़ या चीज़ों के एक समूह को तीन बराबर हिस्सों में बांटते हैं तो एक हिस्सा पूरे हिस्से का एक तिहाई कहलाता है, वन थर्ड कहलाता है, जिसे गणितीय भाषा में एक बट्टा तीन लिखते हैं। ठीक, तो हम समझ गए कि वस्तुओं को कैसे बांटा जाता है। अब इस कार्यपत्रिका के अभ्यास के लिए अपनी कक्षा की गणित की अभ्यास पुस्तिका में से पृष्ठ संख्या अंठावन और उनसठ भी कीजिए और इसके बाद आप इस चीज़ को बहुत भली भांति समझ जाएंगे। तो बच्चों, यह थी आपकी वर्कशीट और इस वर्कशीट में हम लोगों ने चॉकलेट के हिस्से के माध्यम से पार्ट्स को लिखना सीखा, आधा, एक चौथाई और एक तिहाई को लिखना और पढ़ना सीखा, उसको समझ भी, उसका कॉन्सेप्ट भी क्लियर किया। तो इसके साथ ही आपकी ये वीडियो कंप्लीट होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.